कि अपने पेरेंट्स के साथ डिफरन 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 एक्टिविटीज कर रहे हैं कोई जूल जूल रहा है कोई फुटबोल खेल रहा है और काफी एक अच्छा पॉठिव इंवार्मेंट है कि बहुत ही प्यारा व्यू है यहां पर लोगों ने शिप्स याउट्स बगारा पार्क कर रखी है इस लीमा में है यह एरिया कि काफी फॉर्टनर्स रहते हैं यहां पर स्लीमा में है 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 कि जुब आज सब्सक्राइब ना मंजुल है और आप सभी का स्वागत ने चैनल पर रदेकृष्णा को दोस्तों आज जो वीडियो है वह बता दूम्हें किस बारे में हैं वह वीडियो है कि, माल्टा में किन-किन फिील्ड की आपको बता हुए कि र्क्वार्मेंट है जब सेदा जब इअपको बता हुए, में किन-किन फिील्ड में है और तो अबने सात में आपको, मैं सेलरी शेलरी भी एक एक dower of idea तो प्लीज इस वीडियो को मिस्स मत करना यह ज्याद़ लंबी वीडियो की साथा अट मिनिट की मेकसिमुम तो Suber मत कीजstart कीजिया टो सबसे जो सबसे जयादा सब्सक्रावसद्स ऐस एपकी Х зв क में आप यह मांगे चलिए सबसे पहले जो है शेफ शेफ की बहुत ज़दा रिक्वार्मेंट है और शेफ के बाद मैं आपको बोलुआ शेफ के पहले मैं आपको सेलरी बता दूँ शेफ अगर आप हैड़ शेफ है आप किसी कुजीन का है ना यूरोपेन कुजीन का स्पेशली तो काफी अच्छी डिमांड है आपकी और आप यह मांगे चलिए अगर आपके पास तीन से चार साल का एक्सपीरियंस है और आप किसी दूसरी कंट्री में कर चुके जॉब लाई इंटरनेशनल लाई सिंगापूर में किसी कंट्री में दुबई में यूवई में मतलब तो आपको आप मान के चलिए तकरीबन तकरीबन जो है आप 10 से 11 यूरो आप आप से परावर कमा सकते है और तो काफे ची यह इस मतलब परावर सेलरी है और अजर मैं मोटा मोटा बोलू महीने का तो आप 1314 यूरो आप से हाश कीपिन को अगरं होको आट मिल जाएगा और अगर शिव थे यूओर अचो यूरो परावर आपकी सेण स्ल्रूरी होगी तो पहले मिनए आप बताएं शेफ दुसरा बता है Ladu हाउस्कीपिंग में हाउस्कीपिंग में एक बाद जो है आपका cleaners होगा जो सिरे परडिक्ली क्लीनर्स होते है हाउस्कीपिंग में तो आप पूरा रूम साफ करते हैं cleaners में आप cleaners के काफी requirements सबसे ज्यादा cleaners की requirement है क्योंकि जो आपको मैं अंदर की बात बताओ वो जो Maltese लोग है यहां पर जो लोकल लोग है वो avoid करते है cleaner की job जो low category jobs है जो unskilled jobs है उसमें ज्यादा तर आपको दिखेगे मैकसिमम आपको दिखेगे अफ्रीकन्स है ना उसके बाद फिलिपिन्स कुछ देखेगे आपको इंडियन्स भी है ऐसा नहीं है और अपना पाकिस्तानी भाई और यह श्यूलंकन्स तो आपको यह लोग जो है ज्यादा दिखेगे इस low skilled jobs में तो but requirement बहुत है और वीजा ज़रूरी है तो मैंने आपको बता है शेफ का अपना हाउसकीपिंग बता दिया आपको cleaners बता दिया उसके बाद आपको बार्टेंडर्स की बहुत requirement है बार्टेंडर्स अगर आपको और अगर आपके लोग कोई टिप्लोमा कोर्स हो गयरा कर रहा है तो बहुत ही बड़ी ह जो तक भी दे सकते बार्टेंडर की तो यह मैंने आपको बता दी हॉस्पेडली सेक्टर इसके बाद में आपको ताहू आई-टी में बहुत ज्यादा बल्क में requirement आपको आई-टी से है तो आई-टी की भी काफी requirement है आई-टी में आप यह मान के चलिए अगर आप software engineer है ना ख सनुग्रूप हो गई और आपका common group है बहुत बढ़ी बहुत बढ़ी company है वो भी और जिसके 17-18 countries में मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से ज्यादा हो गए offices है तो आप वहाँ पर apply कर सकते है और gaming company आपको मैं apart from salary आपको बताओं मैं पड़ी amazing life होती है stress free life होती है यहना 0% stress है और other benefits apart from salary बहुत ज़्यादा benefit होते है private health insurance होगा unlimited buffet होगा अपना breakfast मिलेगा everyday यह बतारो maximum gaming companies देती है और everyday Friday beer वगएर यह सब चीज़े आराम से आपको मिलती है तो और work from home मिलता है तो आप कभी भी जब चब चब चौह आप work from home करो हाला कि changes हो रहे है rules but still I think gaming company they they give liberty enough liberty कि आप घर से भी काम कर सकते हो और पहुत सारी fun activities होती है time to time तो काफी अच्छी attractive industry है और अगर आप IT से है तो आप या even कोई specific European language अगर आपको आती है तो please मेरी बात को ध्यान से सुनिए gaming company में apply कीजिए salary भी अच्छी है other benefits भी अच्छी है और सबसे ज़्यादा जो है work visa जो मिलता है मतलब अगर देखा जाए तो gaming companies सबसे ज़्यादा provide कराती है non you apart from hospitality sectors की companies है वो भी तो IT का मैंने बता दिया आपको है ना IT के बाद जो है finance में आऊ हूं मैं finance में आपका auditors की काफी requirement है accountants की काफी requirement है यहां पर तो आप try कर सकते हैं और gaming companies में भी requirement होती है accountants की तो वहां पर भी आप apply कर सकते हैं salary आपको बता हूं में अगर IT की तो IT की salary आप यह मान के चलो अगर depend कर अगर आपके पास 45 साल के experience है IT में और gaming company में जा रहे हो आप तो 30 के आपको अराम से मिल जाएगी gross 30,000 और accountants का depend करता अगर आप qualified है और experience है इन 4 साल का तो उनको भी लगबाग 28 के 30 के अराम से मिल जाएग यहतना जाए experience हो को salary उतनी जादा raise होगी तो मैंने यह आपको accountants की salary बता दी IT professionals की salary बता मैंने आपको IT मता दिया IT में तो पूरा Europe में बहुत requirement है और आपका accountants मता दी मैंने auditors बता दिया और जो मुझे लगती है requirement वह आपका जो है इस चीज की salary भी काफी अच्छी है construction company में industry में और वहाँ पर भी आप जो है अपलाए आपको यह जो है salary बता दी है accountant वगएरा की वीजा है हाँ पर अपलाए करता identity माल्टा में तो भी cover letter देना पड़ता identity माल्टा को तो वह कैसे बनाया जाए क्या लिखा जाए उस पर particularly तो उनके बारे में मैं वीडियो बनाऊ हूँ आप मेरे माइंड में है और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है और मेरा content आपक क्या है हाँ जाूआ कर रूप वीजा हूँ झालाए करता अया है और आत्त है है